लेकिन शो के शुरुवात करते हैं सबसे पहले आज के पहले महा उपाए के साथ क्या confidence की कमी रहती है आप में? ऐसे में silver पहने, जीहा और मंगलवार को मीठा प्रसाद बाटें और मीठे के साथ थोड़ा सा नमकीन भी बाटें 43 days तक कवों को और डॉक को गुड की रोटी तंदूर में लगा कर खिलवाईए डॉक को सिरफ एक बाट दीजेगा, जादा मीठा डॉक के लिए अच्छा नहीं होता शो में आगे बड़े उससे पहले जानते हैं आज का दूसरा महा उपाए सवाल क्या है? सवाल ये है कि क्या आप शकुन से बचना चाहते हैं? ऐसे में जब भी मौका मिले, मंदिर में नारियल जरूर चड़ाएं या अपने सिर्ज से साथ बार उसार कर किसी नदी में बाएं इससे आपके उपर अगर कोई भी नेगिटिविटी है या आपके बंते काम बिगर जाते हैं तो सब ठीक हो जागा लेकिन नदी के पास छोड़े नदी में बाहएं नहीं, उसको गंदा नहीं करें नवरात्र का तीसरा महा उपाए बताने का वाक्त आ गया है क्या आपका बच्चा पढ़ाई में फोकस नहीं है बच्चों के पढ़ने के कमरे में उनके पीछे की दिवार को सफेद पेंट करवाएं और उनकी टेबल भी हो तो सफेद उस पर कपड़ा बिछाएं या फिर उसमें नीचे वाइट पेपर लगा के शीशा रख दीजे ऐसा करने से इनकी मेंटल स्ट्रेंथ और क्लारिटी दोनों बढ़ती है नवरात्र चल रहे हैं मैं आपको रोज नवरात्र के पांच महा उपाए बता रही हूँ तो चलिए आपको चोथा महा उपाए बता देती हैं क्या दुश्मनी को दोस्ती में बदलना चाहते हैं आप ऐसे में दुश्मनों को मन से निकालने के लिए करवाहाट को हटाने के लिए उनकी गड़बडियों को खत्म करने के लिए हनुमान जी के माथे से सिंदूर लेकर मोरपंक पर शत्रू का नाम लिखते हैं ये काम मंगलवार या शनिवार को रात को करें इस मोरपंक को घर के मंदिर में रख दें सुभा इसे बहते पानी के पास छोड़ दें दुश्मनी खत्म हो जाएगी चली आज का पांचवा महाउपाई क्या है ये जान लेते हैं क्या घर में जहरीले जानवरों से डर महसूस होता है देखिए अगर आपके घर में छिपकली, कौकरो, चुहे, साब, बिच्चु अचानक से आने लगें तो ये अच्छे संकेत नहीं है घर में जहरीले जीफ का आना, आप पी घर में कई तरिके के अपशकुन और अंचाहा खत्रा लेकर आता है वैसे ये राहू के दोश के कारण भी होता है राहू का दोश दूर करने के लिए मोर पंक, घर की इस्ट और नॉर्थ वेस्ट की डारेक्शन में लगा दीजे झाल करता है